जिस आदमी ने जाति धर्म से ऊपर उठकर गरीबों को एजुकेशन देने के लिए सपना देखा और सोसाइटी की स्थापना की है, गोंदिया जिले के नागरिकों को स्वर्गीय मनोहर भाई पटेल पर नाज होना चाहिए। ऐसा प्रतिपादन पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध मोहिते ने मनोहर भाई पटेल अकादमी द्वारा एनएमटी कॉलेज ऑडिटोरियम हॉल में आयोजित मनोहर भाई पटेल स्मृति स्वर्ण पदक वितरण समारोह में मार्गदर्शन करते हुए किया।
अध्यक्षता सांसद प्रफुल्ल पटेल ने की। मंच पर विधायक विनोद अग्रवाल, मनोहर चंद्रिकापुरे, राजू कारेमोरे, एडवोकेट अभिजीत वंजारी, पूर्व सांसद मधुकर कुकड़े, डॉक्टर खुशाल बोपचे, नगराध्यक्ष अशोक इंगले, पूर्व विधायक सेवक वाघे बावनकर, भंडारा जिला राकपा के अध्यक्ष नाना पंचबुधे, भंडारा जिला सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के अध्यक्ष सुनील फुंडे, पूर्व विधायक बंडू सावरबांधे, विलास श्रृंगर पवार, गजानन परशुरामकर, दिलीप बंसोड़, डॉक्टर नामदेवराव किरसान, गुजराती केलवानी मंडल के जयेश पटेल, दीपक चावड़ा व अजय वडेरा आदि उपस्थित थे। शुरुआत अतिथियों के हस्ते स्वर्गीय मनोहर भाई पटेल के तैल चित्र के समक्ष दीप प्रज्वलन, पुष्पांजलि अर्पण व स्टार पब्लिक स्कूल की छात्राओं के स्वागत गीत से हुई। मोहिते ने कहा कि उन्होंने पटेल से पूछा कि उन्हें कुछ बोलना है क्या। उनके हाँ कहते ही मैंने गूगल पर क्लिक किया तो मनोहर भाई पटेल की विकिपीडिया पर पूर्ण हिस्ट्री आ गई। Great education list, industry list, revenue list के साथ अनेक जानकारी मिल गई। उन्होंने कहा, प्रफुल्ल भाई नहीं होते तो क्या गोसीखुर्द जलाशय बन जाता, गोंदिया में एयरपोर्ट बन जाता। उन्होंने भेल कारखाने का उल्लेख करते हुए कहा कि उनके दिल में एक कसक थी, जिसकी वजह से उन्होंने भंडारा में भेल कारखाना स्थापित करने का प्रयास किया। एक हजार करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, मैंने मौदा में एनटीपीसी लाया है। सांसद पटेल ने कहा कि आज का दिन भावुक होने के साथ साथ श्रद्धा का दिन है, विशेषकर उन बच्चों के लिए जिन्होंने भंडारा गोंदिया जिले में शिक्षा के क्षेत्र में प्रावीण्यता प्राप्त की है। भारत के उज्जवल भविष्य व मनोबल बढ़ाने बच्चे अपने परिवार व देश के लिए योगदान दे, इसके लिए उनका गौरव करते हैं। पटेल ने यह भी कहा कि मनोहर भाई ने शिक्षा का महत्व दिया क्योंकि वे स्वयं नहीं पढ़े थी। तेरह वर्ष की उम्र में भटकते हुए वे जबलपुर पहुंचे। इसके बाद गोंदिया भंडारा को अपनी कार्यभूमि बनाई। इस बात को आज सौ वर्ष से अधिक हो गए हैं। हमें ऊर्जा व प्रेरणा मिले, इसके लिए हम यह कार्यक्रम करते हैं। यह राजनीतिक मंच नहीं है, लेकिन हम अच्छे नागरिक कैसे बने, आगे कैसे बढ़े, इसकी प्रेरणा लेने का कार्य करते हैं। मैं अनेक बार लोकसभा चुनाव लड़ा, नब से काम शुरू किया। मेरे मन से मैंने जिले को राजनीति के दायरे में नहीं दिखा। नेता व मंत्री बनने से कोई बड़ा नहीं हो जाता। मैं बत्तीस वर्षों से लोकसभा व राज्यसभा में हूँ, कभी भी ब्रेक नहीं लिया। इसकी विरासत मुझे तेरह वर्ष की आयु में मिली। मैं जब साढ़े तेरह वर्ष का था तब मेरे पिता मुझे छोड़कर चले गए। मुंबई में निधन हुआ था, उन्हें गोंदिया लाया गया। लेकिन भंडारा से गोंदिया लाते समय जगह जगह लोग मनोहर भाई के अंतिम दर्शन करने के लिए रो रहे थे।
बिलख रहे थे। मनोहर भाई मेरे ऊपर ज़िम्मेदारी छोड़ गए। विकास निरंतर होना चाहिए, फिर भी मुझे खुशी नहीं है। हमने अपने काम की शुरुआत की है। हम तभी विकास को मानेंगे जब संपूर्ण देश के लोग गोंदिया को विकास में अपवाद के रूप में लेंगे। सांसद पटेल ने यह भी कहा कि बड़े-बड़े लोगों को बुलाने के पीछे उद्देश्य यह होता है कि वे गोंदिया से वाकिफ हो सके, जिससे आगे चलकर वे इस क्षेत्र में कोई उद्योग या नए प्रोजेक्ट की स्थापना कर सके। इस समय मनोहर चंद्रिकापुरे, राजू कारेमोरे, बंडू सावरबांधे, एडवोकेट अभिजीत वंजारी, श्रीरंग पवार, मधुकर कुकड़े व डॉक्टर हर्षल बोपसे ने भी विचार रखे। संचालन व आभार पूर्व विधायक राजेंद्र जैन ने किया। BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।